हेलो बच्चों, first of all यह question को read करते हैं, the question is if एक determinant दे रखा है 2A, 3R, X, 4B, 6S, 2Y, minus 2C, minus 3T, minus Z equal to lambda times of A, R, X, B, S, Y, C, T, Z, then what is the value of lambda यहाँ पर 4 option given है, A, B, C, and D और हमें इन में से correct option चूज़ करना है तो आई यह question को solve करते हैं देखें सबसे पहले यह जो left hand side में determinant लिखा हुआ है, इसमें column 1 में हमें 2 common मिल रहा है और column 2 में हमें 3 common मिल रहा है, ठीक है, तो अगर हम first column में से 2 और second column में से 3 को common ले ले लें तो कितना आजाएगा बाहर, 6 और यहाँ पर कितना बचेगा, A, 2B, और यहाँ पर बचेगा, minus C इसी तरह यहाँ पर कितना आजाएगा, यहाँ पर आजाएगा, R, 2S, और minus T then, X, 2Y, और minus Z, ठीक है, और equal में कितना है, lambda times of A, R, X, B, S, Y, C, T, और Z, ठीक है, अब देखिए देखिए, फिर से, R, 2 में, 2, और R, 3 में, minus 1 अगर हम common ले लें, तो हमें कितना मिल जाएगा, 6, 2s are 12, और minus 1, यानि कि minus 12 आ गया, और यहाँ पर कितना बचेगा, देखिए, A, R, X, यहाँ पर आजाएगा, B, S, Y, यहाँ पर आजाएगा, C, T, Z, equal to में, lambda times of A, R, X, B, S, Y, C, T, और Z, अब देखिए, अगर हम compare करें, तो lambda की value, यह देखिए, पूरा determinant और इस determinant के बिल्कुल similar आ गया, तो lambda की value कितना में हो जाएगी, on comparing, minus 12, ठीक है, जो कि हमें किस option में मिल दा है, option B में, तो correct answer हो जाएगा, option B, I hope आपको questions on में होगा, thank you.